हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। वीरवार को कहानी सुनना बहुत ही ज़रूरी होता है, चाहे आप व्रत करें या ना करें, लेकिन थोड़ा सा समय निकाल कर वीरवार की कहानी दिन में एक बार आप अवश्य ही सुने। इससे बिना व्रत किए ही भगवान विष्णु जी, माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न होते हैं और जातक को धन, पुत्र, मान, सम्मान, यश की प्राप्ति होती है। वीरवार की छोटी सी कहानी आज हम आपसे शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स। एक समय की बात है, एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी थे। उनके यहाँ एक पुत्री रत्न की प्राप्ति हुई। पुत्री बहुत ही समझदार, भगवान विष्णु जी की भगत थी। हर वीरवार को भगवान विष्णु जी का व्रत करती, पाठशाला जाती, मुट्ठी में जौ भर कर ले जाती और पाठशाला के मार्ग पर बिखेरती जाती। आते समय वे जो स्वर्ण के हो जाते तो उन्हें बीन कर घर ले आती। एक दिन वह सोने के जो सूप में फटक कर साफ कर रही थी। जब उसके पिताजी ने उसके कार्य को देखा तो बोले, पुत्री, सोने के जो साफ करने के लिए सोने का ही सूप होना चाहिए। पुत्री ने अगले दिन भगवान विष्णु जी से प्रार्थना की, उसे सोने का सूप मिले, क्योंकि अगले दिन वीरवार का व्रत था उसका। वह पहले की तरह पाठशाला गई, मुट्ठी में जौ भर कर ले गई और पाठशाला के मार्ग पर बिखेरती गई। आते समय उसे जौ के साथ साथ सोने के सूप भी मिला। वह एक दिन सोने के सूप में सोने के जो फटक कर साफ कर रही थी, तभी उस देश का राजकुमार वहां से गुजरा और उस लड़की के रूप और कार्य को देखकर उस पर मोहित हो गया। घर जाकर बिना खाए पिए अपने राजमहल में लेट गया। जब दास दासी उसके लिए खाना लेकर आए तो वह ना कुछ खाए ना पिए। जब राजा तक राजकुमार की इस हालत का पता चला तो राजकुमार के पास राजा दौड़े दौड़े आए। बोले, पुत्र, तुम्हें किस चीज़ की कमी है? क्या तुम्हें चाहिए वो हमें बताओ, हम अवश्य ही तुम्हारी इच्छा पूरी करेंगे। तब राजकुमार ने कहा, राजा जी, हम तो उसी लड़की से विवाह करेंगे जो सोने के सूप में सोने के जो साफ कर रही थी। तब राजा जी ने कहा, तुम ही उसके घर का पता बता दो, हम अवश्य ही तुम्हारा विवाह उस लड़की से करा देंगे। राजकुमार ने उस कन्या के घर का पता बता दिया। राजकुमार और राजा के दूत उस ब्राह्मण के घर पहुंचे और उसकी पुत्री का हाथ अपने राजकुमार के लिए मांगा। ब्राह्मण देवता बड़े ही प्रसन्न हुए। उन्होंने खुशी खुशी राजकुमार से अपनी पुत्री का विवाह कर दिया। लेकिन जैसे ही लड़की उनके घर से गई, उनके घर दरिद्रता का निवास हो गया। जो कुछ भी खाने पीने का था वह सब भी खत्म हो गया।
दोनों समय खाने के लिए भी माता पिता तरसने लगे, क्योंकि वह तो अपनी लड़की के भाग का ही खाते थे। एक दिन पिता बहुत दुखी होकर अपनी लड़की के घर गया। लड़की ने अपने पिता की दयनीय दशा को देखकर बहुत सारा धन उन्हें दिया और कहा, पिताजी माता जी को कहा करो, सुबह उठें, नहा धोकर भगवान विष्णु जी की पूजा करें, जोत लगाएँ, भगवान विष्णु जी का व्रत करें, कथा कहानी सुनें। इससे अवश्य ही आपको धन, सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। पिता अपने घर गए और अपनी पत्नी को समझाने लगा, सुबह उठा करो, नहा धोकर पूजा पाठ किया करो। लेकिन उसकी पत्नी की बुद्धि भ्रष्ट थी, उसे कुछ समझ ना आया। वह सुबह उठती, बिना नहाए धोए ही खाना शुरू कर देती, ना पूजा करती, ना पाठ करती। थोड़े दिन तो जो पुत्री ने उन्हें धन दिया था बहुत सुख से बीते। पहले की तरह थोड़े दिनों के बाद सारा धन खत्म हो गया और उनके घर में गरीबी का निवास हो गया। आप पिता बहुत ही दुखी हुए, दोनों समय भोजन के लिए तरसने लगे, कोई उन्हें उधार भी नहीं देता था। पिता बहुत ही दुखी होकर दोबारा से पुत्री के घर गए। अब की बार पुत्री ने कहा, पिताजी आप माताजी को मेरे पास ले आए, मैं माताजी को समझा दूंगी कैसे धन की प्राप्ति होती है। पिता उसकी माँ को लेकर उसकी पुत्री के घर गए। पुत्री अपनी माता को समझाने लगी, लेकिन माता की बुद्धि में कुछ नहीं आया। उसने सुबह पुत्री के बच्चों की जूठन को खाकर अपना काम शुरू किया। तब पुत्री को एक दिन बहुत ही गुस्सा आया। उसने अपनी माता को बुधवार की रात को कमरे में बंद कर दिया। वीरवार को उसे नहलाया धुलाया, उसे स्वच्छ वस्त्र पहनाए, भगवान विष्णु जी के मंदिर लेकर गई, कथा कहानी सुनाई और जिससे उसकी माता की बुद्धि भी ठीक हो गई। अब वह भी हर रोज भगवान विष्णु जी की पूजा करने लगी। हर वीरवार वीरवार की कहानी सुनती, केले की जड़ में जल सींचती, गुड़ चने से भगवान विष्णु जी की पूजा करती। इससे भगवान विष्णु जी माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न हुए और उनके माता पिता के घर में भी धन दौलत और पुत्र की प्राप्ति हुई। इस प्रकार मित्रों, जो भी वीरवार के व्रत करते हैं, कहानी सुनते हैं, विष्णु भगवान जी का पूजन करते हैं, उनके घर में कभी भी धन दौलत की कमी नहीं रहती। उनका घर हमेशा खुशियों से भरा रहता है, धन दौलत से भरा रहता है। बोलिए बृहस्पति महाराज की जय, विष्णु भगवान की जय, माँ लक्ष्मी की जय। इस तरह से मित्रों, बिना व्रत के भी आप इस कथा को एक समय अवश्य ही सुने वीरवार के दिन। निश्चय ही आपके जीवन में आ रही धन संबंधी सभी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। आपको वीरवार की छोटी सी कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान, जय माँ लक्ष्मी अवश्य।